Friends, welcome back to new video. और फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बाज़ार जैसी चटपटी मटर, वो भी अपने किचन में, और ये चुटकियों में तैयार होने वाली है। तो फ्रेंड्स, मटर बनाने के लिए हमने क्या किया है, रात में मटर को पानी में अच्छे से भिगो दिया और सुबह देखिए हमारी मटर फूल कर कुछ इस तरीके की हो गई है। इसके बाद हमने मटर को तीन चार पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है और उसके बाद अब हाँ बारी है मटर को उबालने की। तो मटर को उबालने के लिए मैं यहाँ पर कुकर का प्रयोग कर रही हूँ। मैंने कुकर में अपनी मटर डाल दी है और फिर इसमें पानी डाल दिया है और मटर अच्छे से गल जाए उसके लिए मैंने यहाँ पर एक चौथाई सोडा डाला है और उसमें नमक डाला है और ढक्कन लगाकर हमने गैस पर रख दिया है। गैस की जो फ्लेम है उसे हमें मीडियम रखना है। और फ्रेंड्स, जब चार सीटी आ जाएं तो समझिए हमारी मटर जो है गल गई है। तो चार सीटी आने पर मैंने यहाँ पर जो गैस है वो बंद कर दी है।
फ्रेंड्स, जब आप लोग इस तरीके से मटर बनाएंगे ना तो आपके घर में ये मटर सभी को बहुत पसंद आएगी। और फ्रेंड्स, जिनको ऑयली खाना बिल्कुल भी नहीं पसंद है उनको तो ये बहुत ही अच्छी लगेगी। तो ये
मटर हमारी अच्छे से गल चुकी है। और फ्रेंड्स, घर पर बहुत ही स्वादिष्ट मटर तैयार होने वाली है। इस तरीके से आप बनाओगे तो आपको मटर बहुत अच्छी लगेगी और इसका टेस्ट तो आप कभी भूलोगे नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो मटर है वो बनने के लिए तैयार हो गई है। तो अभी अच्छे से गल गई है। अब हम इसे दूसरे बाउल में, बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको लगता है आपकी मटर में पानी ज़्यादा हो गया है तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस इस वीडियो को देखते रहिए। तो फ्रेंड्स, आप चमचे की सहायता से या किसी छोटी सी कटोरी की सहायता से इस तरीके से मटर से जो एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल सकते हो। और ये पानी में फेंकना नहीं है क्योंकि ये सब्ज़ी बनाने की तरी में काम आ सकता है या फिर किसी को रसीली मटर पसंद हो तो उसमें भी इसको ऐड कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे चार चम्मच पानी निकाला है और ये हमारी दानेदार एकदम मटर हमें मिल गई है। और फ्रेंड्स, अब हम इसे बनाएंगे बाज़ार जैसी चटपटी। तो उसे बनाना में मिनटों का काम है। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर लूँगी थोड़े से मसाले, जैसे कि मैं ले रही हूँ पिसा हुआ धनिया पाउडर। तो मैंने यहाँ पर डाला है दो चम्मच पिसा हुआ धनिया पाउडर। और अब बारी है इसको चटपटा और तीखा बनाने का। उसके लिए मैंने यहाँ पर डाला है मिर्च। फ्रेंड्स, अगर आपको मिर्च थोड़ी पसंद हो तो आप थोड़ी डालिएगा। और फिर डालेंगे स्वादानुसार नमक। और फिर उसके बाद डालेंगे इसको चटपटी बनाने के लिए आमचूर पाउडर। फ्रेंड्स, आ रहा है ना मुंह में पानी फ्रेंड्स? हाँ, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और इसके बाद मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दिया है ताकि स्वाद और भी अच्छा हो जाए। फिर हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स,
अब हमारी मटर आधे से ज़्यादा बनकर तैयार हो गई है। थोड़ा सा इसे गार्निश कर लेते हैं, वो भी हरे धनिए से। तो मैंने यहाँ पे पत्तेदार हरा धनिया लिया है और ऊपर से थोड़ा डाल दिया है ताकि ये देखने में और भी सुंदर लगे। फ्रेंड्स, आप इसमें कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हो, थोड़ा सा टमाटर, थोड़े से मूली घिस के भी डाल सकते हो कद्दूकस करके। मैंने यहाँ पर प्याज का प्रयोग नहीं किया क्योंकि मुझे ये मटर विदाउट लहसुन और प्याज के बनानी थी। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी मटर बन गई है और आइए आप लोग इसे टेस्ट कीजिए। तो फ्रेंड्स मैं ये मटर देने वाली हूँ अपनी बेटी को क्योंकि उसे मटर बहुत पसंद है और कई दिनों से वो मुझसे कह रही थी कि मटर बनाओ घर पर। तो मैंने उसके लिए बनाई है मटर मटर और अब देखते हैं उसका क्या रिएक्शन है। आइए।
तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। और ये मटर बनाइए अपने घर पर, सभी को खिलाइए। Bye bye friend.